केशोपूर गाउं में अधिक तर लोग खेती करने वाले ही रहते थे पूरे गाउं में सिर्फ दो ही कुएं थे जिन से लोगों को पानी मिलता था उस समय बाद गाउं का एक कुएं पूरी तरह सोक गया अब पूरे गाउं के लोग पानी की जरूरत के लिए एक ही कुएं पर निर्भर थे दूसरे कुएं से पानी भरते भरते लोगों को लगा कि कुएं में कोई भूत रहता है जब गाउं के किसान कुई से पानी भरते थे तो उन्हें अजीब सी आवाजे सुनाएं देती थी खेती करने वाले पुर्सों की पत्निया तो दर के मारे कुई के आसपाग भी नहीं आती थी दिर दिरे पूरे गाउं में बात फैल गए कि कुई भोतिया है अब रात के समय कोई भी कुई के पास नहीं जाता था इसी बीच गाउं का एक बच्चा कहीं खो गया काफी डूरने के बाद ये बच्चा जब नहीं मिला तो कुछ लोग कुई के पास बच्चे को देखने के लिए गए वहां कुचे लोगों ने बच्चे को कुई के अंदर मरा हुआ पाया अब एक तो कुई का पानी खराब हो गया और दूसरा बच्चा कैसे मरा इसको लेकर गाउं के सभी किसान परेशान हो गय थे सबने एक दिन मिलकर नया कुई खोदेने की सूची उची दिवों में कुई सबने खोट लिया और उसमें पाने भी आने लगा अब पूरे गाउं के लोग नए कुई से ही पानी भरते थे और भूतिया कुई की तरब जाना सबने बंद कर दिया था पड़े लोग तो समझता थे इसलिए कुई के आसपास नहीं जाते थे लेकिन बच्चे वहाँ अक्सर खेलने के लिए पहुच जाते थे एक दिन चार पांच बच्चे भूतिया कुई के पास खेल रहते तब ही एक बच्चा कुई में गिर गया उसके चीखिने की आवाज सुनकर पूरे गाँवाले दोड़ते हुए भूतिया कुई के पास पहुचे उन्होंने के अंदर देखा तो बच्चा मरा हुआ दिखा सबने उस बच्चे के साथ खेल रहे दूसरे बच्चों से पूचा आखिल क्या हुआ था बच्चों ने कहा वो खेलते खेलते पानी को देखने गया और अचानब फूए में गिर गया इस हाथ से के पास गाँवालों ने तुरंट एक तांत्रिक को जाकर फूए के पास बुलाया वहाँ पहुँशकर तांत्रिक ने बहुत सारे मंत्र पढ़े जिसे सुनकर भूस सबके सामने आगया तांत्रिक ने अपनी विद्या का इस्तेमाल करके उच्चों कर जाने के लिए कहा गूत ने तांत्रिक की बात को मानने से इंकार कर दिया तांत्रिक ने पूछा तुम क्यों नहीं जाओगे, यहां अकर बच्चे मर रहें इसलिए तुम्हें जाना ही होगा, गूत ने जबाब दिया इस खुए में सालों से मेरा फुरा खान गान रहता आ रहा है, मैं यहां से बिल्कुल नहीं जाओगा, इतना कहकर गूत खुए के अंदर चला गया, अब तांत्रिक ने गाओं के लोगों से कहा, इस खुए के मूँ को ढख दू, ऐसा करने से किसी तरह के हाथ से नहीं होगे, यह सुनते ही गाओं के मुख्या ने दुरम काम चुरू करवा दिया तो, पुए के मूँ पर जालिद डाल कर पुरी तरह से दे सब्सक्राइब के लिए, और उसे ढख दिया गया, अब सारे गाओं माले उसी खुशी रहने लगे, उस दिन के पास से गाओं में ऐसी किसी तरह की घटना नहीं हुई, और भूतिया कुए के डर से लोग मुक्त हो गए, तो दोस्तों मिलते हैं आपको एक नई वीडियो में नई श्टोरी के साथ